हेलो एब्रिवन शिफ शक्ती चैनल में आप सभी का स्वागत है यह ट्विन फ्लेम की करेंट एनरजी के उपर वीडियो है जैसा कि आप लोग जानते हैं 888 पोर्टल जो की चल रहा है और इसमें बहुत सी डियफ जो एक्सपीरियंस कर रही है वो यह है कि आप इस चाइम कहीं न कहीं बहुत ज़्यादा ऑपरेट कर रहे हैं बहुत सी डियफ हैं यह एनरजी की बात कर रही हूं मैं बहुत ज़्यादा इंसिक्योर फील कर रहे हैं बहुत ज़्यादा आपको एंगर आ रहा है या बहुत ज़्यादा आप जैलसी फील कर रहे हैं या आपको ऐसा ल रहे हैं जो अभी तक आपको लग रहा था कि यह हील हो चुके हैं कुछ ऐसे ब्लॉकिज जो आपको बिल्कुल कन्फर्म था कि यह चीज अब मेरे साथ नहीं है या मेरा यह ब्लॉकिज एशू हील हो चुका है तो वो चीज़े वी इस टाइम पीरियर्ड में आपकी सर्फीज पर आ रही है और सबसे ज्यादा आपका लोज चक्रा है सेक्रल चक्रा सोलर प्लाक्सिड चक्रा यहां आप देखोगे कि एंगर हद से जादा और चोटी चोटी बात पर गुस्सा हो जाना यह सामने वाले पर बहुत ज्यादा ऑग्रेसिभ बिहेवियर आपका या आप साइन है और आपका जिसका भी fire energy है यह लियो साइन है ऐसे लोग बहुत जादा इस टाइम में aggressive energy में रहेंगे बहुत जादा anger के energy से deal करेंगे तो आपको खुद नहीं समझ में आएगा यह ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि आपका masculine part बहुत जादा overactive है यह जो suppressed emotions है आपके जो negativity थी जो आपने emotions को दबा रखा था अपने अंदर वो सब surface पे आ रहा है इस time period में कुछ आप family drama देख सकते हैं कार्मिक की वज़े से आपकी insult हो सकती है कि कार्मिक आपकी insult कर रहे हैं या उनकी वज़े से कोई drama create हो सकता है क कार्मिक का support ना मिलना DM की life में या DF की life में जो भी कार्मिक है उन्होंने कोई भी drama create कर दिया पर उसमें आपको support नहीं करेंगे totally blaming energy आप पर ही लगाएंगे कि आपकी वज़े से हो रहा है या आप ही गलत हो सामने वाला सही है बहुत ज़्यादा manipulate करना और यह भी है कि जो साम आपको blame जादा कर रहा है कि आपकी ही गलती है जो कुछ भी हो रहा है आपकी personal life में ठीक है और कहीं ना कहीं हाथ होगा आपके कार्मिक का क्योंकि 88 जो है आपका portal यह कर्मा को भी represent करता है और आपके हम सब के जो कर्मा की देपता है शनी देप ठीक है न्याय के देपता उन स चीजों को यह 88 पोर्टल कहीं ना कहीं कवर करेगा आपके जो भी बैड कर्मा है इस टाइम पीरियाट में वो सारे रिलीज होंगे ठीक है कार्मिक एनलजी बहुत जल्दी जल्दी यहां पर रिलीज होंगी आपको कुछ समझ में भी नहीं आएगा कि यह क्या होने लगा है कुछ ऐसे कार्मिक रिलेशन्शिप भी होंगे आपके जो सिर्फ एक दिन का होगा मतलब कोई परसन एकदम से आपकी लाइप में आया आपका उससे लड़ाई जगड़ा हुआ देन वो आपकी लाइप से पर्मानेंटली चला गया या वो सिच्वेशन एकदम से रिलीज हो हैं आपकी हैल्प के लिए खड़े हैं ठीक है यह भी चीज़े आप देखोंगे इस एट एट पोर्टल में आप बहुत से लोग यह चीज़े देख चुके होंगे क्योंकि 26 तारिक से आपका यह पोर्टल ओपन हो चुका था और यह एनरजी तभी से चल रही है बहुत पाई ले रहे हैं बड़ ठीक नहीं हो रहा है अब यहां पर वो चीज़े आपकी ठीक होती चली जाएंगे क्योंकि कर्मा सिर्फ एक परसन से जुड़ा हुआ नहीं होता है जो कि मैं हर वीडियो में बहुत सी वीडियो में बताती हूं हर वीडियो में नहीं मोस्टली पुरा हुआ हो सकता है ठीक है तो जो भी बैड करमा है आपके वो यहां पर रिलीज होंगे ही होंगे साथ ही साथ अबेंडन्स, मैनिफेस्टेशन, करेज, ठीक है, फियरलेस, कॉन्फिडेंस, यह एनरजी भी बहुत से डियम डियफ अपने अंदर फील करेंगे जिन्नोंने अपनी अच्छे से हीलिंग कर ली होगे तो ओवर ओल देखा जाए आपका जो यह एट एट पोर्टल है बहुत जल्दी जल्दी सारे करमा रिलीज होंगे आपका और जो आपके बैड एनरजीज हैं आपके बहुत ज़दा परजिंग होगी ठीक है आपको बहुत ज़दा न आपको ऐसी ठकान महसूस होगी कि आपने जैसे की बहुत सारा काम कर लिया है सारा बर्डन ही आपके ऊपर है ऐसा भी आप महसूस करेंगे दूसरी बात यह है कि आपको ऐसा लगे का सारी जिम्मेदारी आपके ही उपर है सब कुछ आपको ही समालना है और इसकी बज़े से आप खुद को disturb भी करोगे, बहुत जाद आपको anxiety भी हो सकती है, बहुत जाद आपको stress हो सकता है, तो आप खुद को free will दें, हर चीज की जिम्मेदारी आपको नहीं लेनी है, जहां आपको जिम्मेदारी लेनी है, जिर्फ वहां लेजिए, क्योंकि आप बिना बात के या फाल को ही बोलने दीजे, आप बिल्कुल मत उसमें involved होना है आपको, आपको involved नहीं होना है वहां पे, और जहां आपको involved होना है, बोलना है, तो वहां बोले, क्योंकि ऐसे में हो सकता है, कि आपको कोई कर्मा नहीं है, वहां कर्मा create हो जाए, तो इन सब चीजों का भी ध्यान होगा, फिर कुछ time बाद आप ये feel करेंगे, कि आप बहुत जादा calm down हो गए है, या वो energy release हो गई है, तो ये चीज ध्यान रखनी है, या इस चीज को आपको decode करना है, कि आपके अंदर क्या चीज है, जो आपको बार बार trigger कर रही है, सामने वाला आपको किस बात को लेकर trigger कर रहा है, क्योंकि energy बहुत जादा हाई है, और जो भी आपके blockages हैं, वो सब surface पे आ रहे हैं, तो ये energy इस time में चल रही है, सबसे जादा masculine part होता है, जो की इस energy में, जो 88 portal में बहुत जादा activate रहता है, fire energy बहुत जादा आपकी fire part बो लिजिए, या masculine part बो लिजिए, बहुत जादा active रहेगा, कर्मा बहुत जादा active रहेंगे इस time period में, justice आपको मिलेगा, अगर आपने किसी के साथ कुछ गलत नहीं किया है, आपके साथ कोई गलत कर रहा है, तो 100% आपको justice मिलेगा ही मिलेगा, और जो कार्मिक होंगे, वो आपकी life से naturally जाएंगे ही जाएंगे, ठीक होंगे, बट कहीं न कहीं fear आपको रोकेगा, fear की वज़े से strap नहीं उठा पा रहे हैं, fear आपको रोक रहा है, तो यह एक issue है आपका, यहाँ पर fear को लेकर आपको work करना है, healing करनी है, confidence की कमी है, आपके अंदर, anger बहुत जादा आ रहा है, ego है, आप बहुत जादा aggressive हो रहे हैं हैं, बहुत जादा dominating की energy में हैं, तो totally यह masculine part है, जो कि आपका बहुत जादा overactive है, आपको अपने solar plexi chakra पे work करना है, right, थोड़ा आप mentally disturbed हो इस time में, ठीक है, कार्मिक आपको disturb करने की पूरी-पूरी कोशिश कर रहे हैं, आप पहले की तरह नहीं, पर हो थोड़ा बहुत आप heal करिए, यहाँ पर मुझे बहुत जादा insecurity दिख रही है, यह आपको किसी भी चीज को लेकर हो सकती है, money हो गया, ठीक है, आपका घर हो गया, relationship हो गया, बहुत जादा आप insecure feel कर रहे हैं, किसी भी चीज को लेकर, यह past की चीज़ें हैं, जो आपके mind में बार-बार घूम रही हैं, past के issues हैं, या past trauma है, childhood trauma है, वो सारा आपका यहाँ पर surface हो रहा है, किसी ने आपको cheat किया था, तो उस चीज का आपके अंदर डर है, जो इस time में surface हो रहा है, यह डर किसी भी तरीके का हो सकता है, overall देखा जाए, तो fear की energy बहुत जादा आ रही है, insecure की energy बहुत जादा आ रही है, jealousy के energy बहुत जादा आ रही है, dominating के energy बहुत जादा आ रही है, तो यह totally आपका masculine part है, जो बहुत जादा over active हो रखा है, आपको balance करना है, यह दोनों तरफ हो सकता है, DF के अंदर भी और DM के side भी, अगर आप यह सब feel कर रहे हैं, तो इसको आप heal करिए, meditation करिए, और अ कभी कभी आपको ऐसा लगेगा कि सब को zero है, आपकी फिर से एक शुरुआत हो रही है, या फिर से आप बिल्कुल वहाँ पहुंच गए हैं, जहां आप शुरुआत में थे, बहुत चीज़े आपको disturb करेंगी, बहुत जादा drama आप चारों तरफ देखोगे, आपको बहुत कन्फिल्ज हो जाओगे कि मैं इन वक कर भी रही हूं या नहीं सही कर रही हूं इन वक, या ये सब चीज़े मेरे साथ क्यों होने लगी हैं एक गम से, तो ये कहीं न कहीं आपका कर्मा है, जो बैक कर्मा है, सब रिलीज हो रहा है, अबंडन्स भी आपको मिल रही है, ऐसा नहीं है, ये वो D.F. हैं जो काफी जादा अपनी हीलिंग कर चुकी है, तो आपको देखना है कि कौन सी चीज है जो आपको बहुत जादा परिशान कर रही है, उसको हील कीजिए, रिलीज कीजिए, और अपने आपको बैलन्स कीजिए, क्योंकि खुद को बैलन्स करना इस आपका mind, body, soul तीनों ही disturb रहेगा, आपको जब अंदर से disturbance होते हैं तो आपको बहार भी बहुत जादा disturbance दिखते हैं, आपके mind में बहुत सारे बिचार चलते रहेंगे, इतने सारे thoughts होंगे, कुछ negative होंगे, कुछ positive होंगे, कहीं आपको ये लगेगा कि सब कुछ ठीक है, कहीं ये लगेगा कि सब कुछ खराब चल रहा है, कोई ठीक नहीं होगा, कोई मुझे चीट कर रहा है, ये ऐसा fear जो आपके साथ past में कुछ चीज़ें होई हैं, उनको लेकर आप बहुत ज़्यादा डरे हुए रह सकते हैं, तो आप इनको heal करें, ठीक है, अगर आपका childhood trauma है, तो ये meditation कीज़े, अगर आपका कोई past trauma है, तो उसको heal कीज़े, कुछ money से related trauma है, तो उसको heal कीज़े, या fear है, जिस चीज़ को लेकर, meditation में जाकर आप उसको heal कीज़े, ताकि वो चीज़ें आपको बार बार trigger ना कर सके, आपको कहीं नहीं जाना है, अपने अंदर जाना है, तो आपको यहाँ पर सबसे ज़्यादा अपने एंगर पर कंट्रोल करना है, ऐसा नहीं है, सप्रेस्ट करना है, कंट्रोल करना है, देखना है किस बात को लेकर आपको एंगर आ रहा है, ठीक है क्योंकि एंगर आपको एक बात को लेकर नहीं आ रहा है, किसी को ऐसा होता है, छ या बाद में बिल्कुल नॉर्मल हो जा रहे हैं तो यह आपका इशू है ठीक है तो यह सब चीज़े आप देखिए उसको हील कीज़ें तो यह थी आज की आनाजी जो मैंने आपको बताई है इसे टिट पोर्टल में नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे तब तक लिए प